हेलो व्यूअर्स, zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मावा यानी कि खोया के बगैर बनने वाली गाढ़ी और मलाईदार chawal ki kheer ki recipe. घर पर जब मेहमान आए और कुछ मीठा ना बने तो अधूरा सा लगता है, इसलिए आज हम आपके साथ शेयर करेंगे 5 लीटर दूध से बनी हुई खीर। आज हम बिल्कुल परफेक्ट शाही तरीके से बनी हुई खीर की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खीर बनाने के लिए हमने जो 5 लीटर फुल क्रीम दूध लिया है उसे हमने एक मोटे तले के बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया। अब हम इसमें 2 ग्लास पानी ऐड करेंगे। आप यहाँ पर पानी ज़रूर से ऐड कीजिएगा क्योंकि खीर बनने में ज़्यादा वक्त लगता है, तो पानी ऐड करने से दूध ज़्यादा रिड्यूस नहीं होगा। अब हम इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए खीर के चावल। तो हमने 5 लीटर दूध के लिए आधा किलो खीर के चावल लिए। इन चावल को हमने 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह धोकर 1 घंटे के लिए भिगो दिया था। इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस खीर को हम लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे और बीच-बीच में इसी तरह चम्मच को बर्तन के तले पर लगाते हुए हम इसे चलाते रहेंगे ताकि जो दूध है वो नीचे ना लगे। खीर को लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया है। तब तक हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो हमने 50 ग्राम बादाम, 50 ग्राम काजू और 25 ग्राम पिस्ते लिए हैं। इनको हम मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। देखिए, खीर को लो फ्लेम पर पकते हुए सिर्फ 15 मिनट हुई है। इस पर जो मलाई आई है उस मलाई को हम तोड़कर दूध में ऐड कर देंगे और चम्मच को बर्तन के तले तक लगाते हुए इसे चलाएंगे ताकि जो दूध है वो नीचे ना लगे। और हमें इसे लो फ्लेम पर तब तक पकाना है कि हमने इसमें जो चावल ऐड किए हैं वो पूरी तरह कुक ना हो जाए। और हर 10 मिनट में हम इसे चेक करते रहेंगे। और पकने के दौरान इसकी जो मलाई है और जो किनारों पर मलाई लगी है उसे भी हम चम्मच की मदद से इस तरह तोड़कर दूध में ऐड करते जाएंगे।
तो इसे लो फ्लेम पर पकते हुए एक घंटा हो चुका है। आप देख सकते हैं कि हमने जो दूध लिया है उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी रिड्यूस हो गई है और जो चावल है वो भी अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इस स्टेज पर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो पाँच लीटर दूध के लिए हमने यहाँ पर 750 ग्राम यानी कि पौना किलो चीनी ली है। चीनी ऐड करने के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून इलायची पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी और इलायची पाउडर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स लिए थे, बादाम, काजू और पिस्ते, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि हमने इन ड्राई फ्रूट्स को दरदरा पीसा है। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमें ड्राई फ्रूट्स का पाउडर नहीं बनाना। इस तरह हम इसे थोड़ा दानेदार रखेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स की आधी क्वांटिटी ऐड करके हमने इसे मिक्स किया और बाकी की क्वांटिटी इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून चिरौंजी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अक्सर हम खीर वगैरह में ड्राई फ्रूट्स ऐड करते हैं तो कुछ लोग इसे खाना पसंद नहीं करते, इसलिए जब आप इसे पीस कर ऐड करेंगे तो किसी को पता ही नहीं चलेगा। और बिना किसी मावे यानी कि खोए का इस्तेमाल किए बगैर भी ये खीर बहुत ही लाजवाब बनेगी। तो एक बार आप इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को दरदरा पीस कर ज़रूर से खीर में ऐड कीजिएगा। यकीन मानिए, जब आप इस तरह से खीर बनाएंगे तो बार-बार आप इसी तरह खीर बनाना चाहेंगे। चीनी, इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट सेट करने के बाद हमने खीर को लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और पका लिया। तो आप देख सकते हैं कि खीर की कंसिस्टेंसी हमने कुछ इस तरह रखी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून रोज़ वाटर। देखिए, आप यहाँ पर रोज़ वाटर की जगह केवड़ा वाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप इस गर्मा-गर्म खीर को अभी भी सर्व कर सकते हैं या फिर इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद तीन से चार घंटे तक फ्रीज़ में रखने के बाद इसे सर्व करेंगे तो इसका टेस्ट और भी लाजवाब आएगा। तो हमने खीर को तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़ में रख दिया था। अब हम इसे सर्व करेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर खीर के लिए आधा किलो चावल का इस्तेमाल किया है।
अगर आपको खीर गाढ़ी नहीं रखनी है तो आप चावल की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दें, यानी कि आप यहाँ पर 400 ग्राम चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और खीर की मिठास के लिए हमने जो चीनी ऐड की है उसकी क्वांटिटी भी बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा लें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसे फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिए। अगर आप हमारी इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।